Hello everyone, welcome to my channel English Language Simplified. और आज का हमारा टॉपिक है parts of speech. आप सभी जानते होंगे parts of speech के अंदर आठ parts of speech आती हैं, जैसे noun, pronoun, verb, adjective, adverbs, preposition, conjunction and interjection. कई लोगों को parts of speech बहुत बुरे लगते होंगे क्योंकि इनके अंदर कई तरह के वर्ड्स आते हैं जिन्हें हमें याद करना पड़ता है और समझना पड़ता है कि उनका यूज़ क्या है। सबसे पहले ये समझते हैं कि parts of speech की ज़रूरत क्या है। बहुत सारे जो लैंग्वेज के एक्सपर्ट्स हैं उन्होंने जो भी किताबें लिखी हैं उसके अंदर parts of speech ज़रूर मेंशन किया जाता है। रीज़न, parts of speech ही हैं जो हमें नए शब्द बनाने के लिए ग्रामर सिखाते हैं कि हमें अगर एक शब्द दूसरे शब्द में चेंज करना होगा या अगर जो हम शब्दों को यूज़ करते हैं तो वो parts of speech हमें कैसे हेल्प करता है। फॉर एग्जाम्पल स्टार्टिंग करते हैं नाउन से। नाउन सबसे पहले क्यों सिखाया जाता है? नाउन सबसे पहले इसलिए सिखाया जाता है क्योंकि नाउन हमें सब्जेक्ट या ऑब्जेक्ट देता है। नाउन हमें सिंगुलर एंड प्लूरल सब्जेक्ट भी देता है, जैसे बॉय या बॉयज, जिसके साथ हम आगे चल के वर्ब्स को यूज करते हैं। For example, singular boy is but boys are. उसी तरीके से आगे चलते हैं प्रोनाउन सीखने। प्रोनाउन का यूज होता है नाउन की जगह पे प्रयोग होने वाले शब्द। ऐसा क्यों? क्योंकि हम नाउन को रिपीट नहीं कर सकते। अगर कोई पैराग्राफ है जिसके अंदर मुझे नाउन के बारे में बात करना है तो मैं बार-बार नाउन ना रिपीट करके मैं उसकी जगह प्रोनाउन यूज करूंगा। इसीलिए नाउन की जगह पे, नाउन के बाद में प्रोनाउन दिया गया है। तो प्रोनाउन का अर्थ ही है कि वो नाउन की जगह पे यूज किया जाए। For example, Raju goes there, Raju knows me, Raju lives in Ghaziabad, Raju is my friend, Raju's father is a doctor. So instead of repeating Raju, which is a noun, I can use he, which is a pronoun, in place of noun, Raju. तो नाउन और प्रोनाउन पहले इसीलिए रखे जाते हैं क्योंकि ये हमें सब्जेक्ट और ऑब्जेक्ट देते हैं। बाकी और भी हमें कई सारी चीज़ें देते हैं, बट फिलहाल हम नाउन और प्रोनाउन को सब्जेक्ट और ऑब्जेक्ट की तरह प्रयोग करना सीखते हैं। नाउन और प्रोनाउन के बाद हमें वर्ब दी जाती है। क्यों? क्योंकि हम वर्ब का प्रयोग बहुत ज़्यादा करते हैं। पास्ट, प्रेजेंट, फ्यूचर, तीन टेंस हैं, तीनों टेंस वर्ब के ऊपर ही डिपेंडेंट हैं। Helping verb, main verb, did not, does not, do not, has have, has have been, was not, were not. What are these? These are verbs. So if you understand verbs, you will be able to understand tenses very easily. तो noun, pronoun and verb कैसे यूज करेंगे? Raju goes there, Raju is going there, he is going there, he went there. तो मैंने नाउन और प्रोनाउन को यूज करके मैंने सीधे वर्ब लगा दिया। तो हमें अगर ये तीन चीज आती हैं, we can make basic sentences, बहुत आसान होते हैं। तो इसीलिए हमें नाउन, प्रोनाउन सीखकर उनके साथ वर्ब यूज करना आना चाहिए। तो parts of speech का ये सीक्वेंस मुझे ऐसे हेल्प कर रहा है।
फोर्थ है हमारा एडजेक्टिव। एडजेक्टिव विशेषता बताने वाले शब्द। Anything that tells me about a quality of something is called adjective. तो एडजेक्टिव यहाँ क्यों आया है? नाउन प्रोनाउन सब्जेक्ट दे रहे हैं, उसके बाद वर्ब आ गया जो कि एक्शन बता रहा है। अब हम विशेषता बताने वाले शब्द को प्रयोग करेंगे। For example, that car is beautiful, that house is amazing, he is tall, she is beautiful. तो मैं नाउन और प्रोनाउन के साथ एडजेक्टिव लगा सकता हूं और मैं नाउन और प्रोनाउन की विशेषता बताने के लिए एडजेक्टिव यूज कर रहा हूं। इसीलिए इसकी पोजीशन यहां पर है। नाउन प्रोनाउन की विशेषता बताने वाले शब्द एडजेक्टिव्स होते हैं, इसलिए हमें एडजेक्टिव सीखना जरूरी है। देन कम्स एडवर्ब। एडवर्ब्स यानी कि क्रिया विशेषण। तो इसके अंदर दो शब्द छुपे हैं, एड एडजेक्टिव, वर्ब वर्ब बताने वाले। तो एडवर्ब हमारी एडजेक्टिव और वर्ब की क्वालिटी बताता है। अब नाउन प्रोनाउन से हमारा यहां पर कोई कनेक्शन नहीं है। सो एडवर्ब हमें एडजेक्टिव या एडवर्ब की क्वालिटी बता रहा है। And adverbs are one of the most used words. ये हमें मैनर बताते हैं, टाइम बताते हैं, प्लेस की क्वालिटी बताते हैं। For example, he speaks politely. अब पोलाइटली जो है ये एक एडवर्ब है। I am very busy. अब वेरी जो है ये बिजी की क्वालिटी बता रहा है और बिजी जो है वो एक एडजेक्टिव है। तो एडवर्ब्स हमें एडजेक्टिव या वर्ब की क्वालिटी या उसका मैनर बताते हैं। तो अगर हम एडवर्ब नहीं सीखेंगे तो मैं इन दोनों को मॉडिफाई नहीं कर पाऊंगा। That is why I need to learn adverbs to talk about adjectives and verbs. और ये बहुत पावरफुल वर्ड्स होते हैं। उसके बाद आते हैं प्रीपोजिशंस। प्रीपोजिशंस, प्रीपोजिशंस हमें कनेक्शन शो करते हैं। For example, that book is on the table. अब जो बुक और टेबल है वो दोनों नाउन हैं और दोनों का जो कनेक्शन है वो ऑन से आ रहा है। Now that on is a preposition. Now there are different types of prepositions which I should know to make good sentences and correct sentences. अगर मेरे प्रीपोजिशंस नहीं आएंगे तो मैं आ, जो हमारी चीज़ों की जो पोजीशंस हैं या टाइम है या प्लेस है उनसे रिलेटेड मैं सेंटेंसेस बनाने में मुझे कठिनाई हो सकती है। प्रीपोजिशन की तरह ही कंजंक्शन होते हैं, कंजंक्शंस को कनेक्टर्स भी कहते हैं। अगर मैं कंजंक्शन सीखता हूं, again I can build connection between things. For example, I have a car, a bike and a cycle. अब जो एंड है that is a conjunction.
She is going to Delhi but I am sitting at home. दो क्लॉजेस हैं इसके अंदर, वो बट से जुड़े हुए हैं। But I am sitting at home, तो दो सेंट क्लॉजेस को जोड़ने के लिए मुझे कंजंक्शन की जरूरत पड़ी। So preposition and conjunction, they show connection, they build connection between words, phrases and clauses. Last है हमारा इंटरजेक्शन। इंटरजेक्शन वो शब्द होते हैं जो मेरे सरप्राइज, शॉक को एक्सप्रेस करें। For example, hurray, alas, oops, wow, ये कुछ ऐसे शब्द हैं जो हम बहुत ज़्यादा अपनी भाषा के अंदर यूज़ करते हैं। हालांकि इंटरजेक्शन की लिस्ट बहुत लंबी है। अगर मुझे इंटरजेक्शन वाले शब्द आते हैं तो मैं अपने इमोशंस को राइट अमाउंट में या सही तरीके से एक्सप्रेस कर सकता हूँ। इसके ऊपर काफ़ी डिबेट्स हैं कि हमें प्रेपोजिशन, Parts of Speech सीखने चाहिए या नहीं सीखने चाहिए, कब सीखने चाहिए, कौन सा सीखना चाहिए। कुछ बच्चे तो इसे सीखना ही नहीं चाहते and they bypass all the parts of speech and they want to learn things that are beyond parts of speech और they believe in direct approach. That's very good. आपको पता करना होगा which is the right method for you to learn, what are your goals when you think about learning English, and what do you want to achieve, and in how many months you want to achieve the same thing. So one thing works for somebody else and the same thing may not work for somebody else. So you need to find out what is the right and best way for you to learn English. And if you are okay with parts of speech, कई बच्चे होते हैं जिन्हें sentence uh, पढ़ते वक्त उन्हें uh, जो शब्द होते हैं Parts of Speech के जो जिस फॉर्म में आते हैं दे इजीली अंडरस्टैंड, बट कुछ नहीं समझ पाते। किसी का बैकग्राउंड इंग्लिश मीडियम का है, somebody has goes to, uh, has gone to ICSE, कोई CBSE गया है, कोई स्टेट बोर्ड से पढ़ा हुआ है, कोई हिंदी मीडियम से पढ़ा हुआ है, तो सबका बैकग्राउंड अलग-अलग है। नाउ आपको डिसाइड करना होगा कि आपको किस तरह से सीखना है, whether you want to learn the direct, uh, like direct method से या इनडायरेक्ट मेथड से। आप सुनकर माहौल से अंग्रेजी सीखना चाहते हैं या आप फॉर्मल तरीके से इंग्लिश सीखना चाहते हैं। आप ग्रामर अवॉइड करना चाहते हैं या ग्रामर के साथ सीखना चाहते हैं। ग्रामर बहुत बड़ी है, बट जो फंक्शनल ग्रामर है जो कि हम अपने डेली, uh, कॉन्वर्जेशन में यूज़ करते हैं, कम्युनिकेशन में यूज़ करते हैं, उतना भी आपके लिए बहुत ज़रूरी है। ठीक है, सो Parts of Speech से मेरा, आ, सिर्फ यही मैसेज था कि Parts of Speech हम यूज़ क्यों करते हैं, इसका एक ये एग्जैक्ट सीक्वेंस क्यों दिया गया है, नाउन के बाद प्रोनाउन या वर्ब्स क्यों दिए गए हैं और इनका क्या उपयोग है। आशा करता हूं आपको समझ में आया होगा। Thank you very much.